हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है tashmina fashion चैनल पे। और आपने हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज इस वीडियो में मैं आपको स्क्वायर शेप का bellsleeves design बनाना बताऊंगी। अभी तक तो आपने सर्कुलर sleevesdesign देखा होगा, पर मैं आपको यहाँ पे square shape bell sleeves design बनाना बताऊंगी। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा आज का वीडियो कि इस स्लीव्स की कटिंग जो स्टिचिंग जो है वो किस तरीके से की जाती है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा आज का वीडियो। देखिए हमने यहाँ पे एक फैब्रिक लिया हुआ है, स्लीव्स के ऊपर वाला जो पार्ट है ना स्लीव्स की कटिंग, उसको कटिंग करने के लिए लिया हुआ है। इसकी लंबाई ग्यारह इंच है और इसे हमने चार बार फोल्ड कर चुके हैं। आ, बंद ओपन वाली साइड मेरी तरफ है, बंद वाली साइड आपकी तरफ है। जहाँ ओपन वाली साइड है वहाँ से हम तीन इंच का एक निशान लगाएंगे और स्लीव्स में जो है वो एक शेप दे देंगे और वही शेप से स्लीव्स की जो है वो अच्छी तरीके से हम कटिंग कर लेंगे। और नीचे की तरफ से हम <clears throat> पाँच इंच का निशान लगाएंगे और दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। अब कर लेंगे इसकी अच्छी तरीके से कटिंग। ये हमारे जो कटिंग करने के बाद हमारे स्लीव्स की जो ऊपर वाला पार्ट है उसकी कटिंग जो है वो हो जाएगी। अब साइड से एक छोटा सा कट लगाएंगे और जो अंदर की तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट करेंगे। देखिए दोनों साइड एक तरफ है। अब जो स्लीव्स की जो छटाई है वो हम कर लेंगे। अब अब जो नीचे वाला हिस्सा है जो हम जिसे बेल बनाएंगे, अब उसकी कटिंग करने के लिए हमने फैब्रिक लिया हुआ है। अब इसे अभी हम फोर फोल्ड करेंगे। अब जो फैब्रिक को हमने है फोर फोल्ड कर चुके हैं, ऊपर की तरफ से कोनों के साइड से तीन इंच का निशान लगाएंगे और उस कोनों पे हम एक अच्छी सी गोलाई दे देंगे। अगर आपको ज़्यादा यहाँ पे चुन्नटी नहीं चाहिए, ज़्यादा प्लेट्स नहीं चाहिए तो आप अपने बॉटम के स्लीव्स के बॉटम के हिसाब से निशान लगाएं। आप सारे साइड में साढ़े दस इंच का निशान लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा जो है स्क्वायर शेप में है तो सारी साइज जो है वो सेम होनी चाहिए। तो अब इस तरीके से हम पूरे में साढ़े दस इंच का निशान लगाएंगे और सारे निशानों को अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे। अब हम नीचे वाले पार्ट की कर लेंगे कटिंग। और अब इसे कर लेंगे हम ओपन, और ओपन करने के बाद हम एक साइड से जो है कर लेंगे इसकी कटिंग कि हम बाद में स्लीव्स को अटैच कर सकें अच्छी तरीके से। अब चले हम यहाँ पे जो हमारा जो नीचे का बेल है वो कट हो गया है और जो स्लीव्स भी है वो भी हमारी कटिंग हो चुकी है।
हमारी जो स्लीव्स की जो पूरी रेडी लेंथ है वो 23 हो गई है। रेडी होने के बाद 22 हो जाएगी ये। अब हम कर लेंगे हमारी स्लीव्स की जो है स्टिचिंग। अब चलते हैं हमारी मशीन की तरफ। अब हमने स्लीव्स का ऊपर वाला पार्ट लिया हुआ है और नीचे वाले पार्ट को इसके ऊपर रखेंगे। नीचे की तरफ जो है वो हमारी दोनों राइट साइड होगी। अब हम इसको कर लेंगे स्टिचिंग और इसमें एक अच्छी तरीके से हम प्लेट्स डालेंगे। प्लेट्स जो है वो बिल्कुल इक्वल डिस्टेंस में होना चाहिए। आप चाहें तो यहाँ पे छोटा या बड़ा प्लेट्स डाल सकते हैं। यहाँ पे हम प्लेट्स की जो साइज़ है वो थोड़ी सी बड़ी डाल रहे हैं। और अब इसी तरीके से हम पूरे स्लीव्स में प्लेट्स डाल के इसे स्लीव्स को रेडी कर लेंगे। अब स्लीव्स को हम राइट साइड टर्न करेंगे। हमारी जो स्लीव्स है वो रेडी है। अब जो हमारी जो सिलाई है वो उसे एक तरफ करते हुए ऊपर की तरफ हम दाब सिलाई लगा लेंगे फिनिशिंग की। अब नीचे की तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे मोड़ते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। पहले एक तरफ लगाएंगे हम सिलाई। अब इसी तरीके से हम दूसरे तरफ भी सिलाई लगा लेंगे एक्स्ट्रा फैब्रिक को अंदर की तरफ मोड़ते हुए। अब बाकी के दोनों साइड भी हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को मोड़ते हुए सिलाई लगा लेंगे। जिस तरीके से हमने बाकी के दो पे सिलाई लगाई हुई है तो हमारा ये जो bellsleeves है वो रेडी हो जाएगा। जहाँ पे हमने जॉइंट लगाई हुई है वहाँ पे हम ये लेस लगा रहे हैं। आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगी। अगर आप चाहें तो वहाँ पे लेस नहीं लगाएं तो भी चलेगा, वो बिना लेस के भी काफ़ी अच्छा लगेगा। और यहाँ पे हम स्लीव्स लगा रहे हैं। पहले एक साइड पे हम इस पर सिलाई लगा लेंगे, फिर दोबारा दूसरी साइड पे भी इसे सिलाई लगा के इसे तैयार कर लेंगे।
हमारी जो स्लीव्स है वो बन के रेडी हो गई है। इसका फाइनल लुक इस कुछ इस तरीके से दिखेगा। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।